दोस्तों आपके मक्के खेतों में बहुत प्रकार के घास उग जाते है आप देख रहे होंगे जैसे की पालक भाजी हो गया अलग-अलग प्रकार के घास उग जाती है मक्के खेतों में हम आपको दिखा रहे हैं इसके कैसे नस्ट किया जाए इसका बहुत बड़ा तकलीफ है इसका क्या किया जाए इससे हमारी फसल बहुत नुक्सान हो जाता है मक्के को और घास जो होता है वह अलग से इसके लिए मैं एक आपके लिए सोलूशन लाया हूँ कि इसे कैसे नस्ट किया जाए इसके लिए मैं आपके लिए एक औशदी लाया हूँ उसका नाम है ये वलकर का अल्ट्रा इसमें आप पचास सौ ग्राम डालिए 15 लिटर टकी में 15 लिटर की टकी में और ये जित्ते भी घास आपको दिख रहे हैं ये सब नस्थ हो जाएगे पालक हो गया ये सब नस्थ हो ज 15 दिन में दिखाई देगा 15 दिन में ये जैसे जैसे बारिश होंगी वाईसे सब चीजों को गला दिया जाएगा एक और हमारे पास प्रोड़क्त उसे है धानुका का धनुजीन धनुजीन इस ये भी सेम ही इफेक्ट करता है और दोनों का कंटेंड भी सेम ही है और ये प्र कर जाएगा जैसे जैसे पानी मिलेगा जिसे खेतों में आप पानी छोड़ते हो या बारिश का पानी मिलेगा तो इसमें सब नस्थ हो जाएगा आप एक बार जरूर ट्राय करना और मुझे कमेंट जरूर करना कि आपके खेतों में कैसे असर करें और ये सारे मक्कों को खेत झाल झाल